दिव्याशर्मा www.myfitnessbeauty.com हेलो फ्रेंट्स, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ दिव्याशर्मा आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अंगूर खाना कितना फायदे मन्थ है सिरफ रोजाना 25 ग्राम अंगूर खाने के कितने फायदे है ये कितने बिमारियों में फायदे मन्थ है और इसके साथ साथ बताया जाएगा कि अंगूर किन लोगों को बिलकुल नहीं खाना चाहिए अब बात करते हैं अंगूर खाने के यानि 25 ग्राम अंगूर खाना खाने के क्या फायदे है जिनको भी यूरिन प्राब्लम है यानि कि मुत्र से रिलेटिव कोई भी प्राब्लम है उनको अंगूर जरूर खाना चाहिए कभी कभी ऐसा होता है कि जो यूरिन होता है वो रुक रुक के थोड़ा थोड़ा आने लगता है ये प्राब्लम किसी को बतानी भी बहुत मिश्किल होती है यानि कि यूरिन का रुक रुक कराना बार बार आना ऐसे लगते रहना कि यूरिन आ रहा है लेकिन जब हम ये कह सकते हैं जब वो problem जिस इंसान को है वो urine करना चाहता है तो उस time उसे पूरी तरह से urine नहीं आ पाता यानि कि urine रुक रुक के आने की जो problem है अगर जिन लोगों को ये problem है उन्हें जरूर अंगूर खाने चाहिए वो सिरफ और सिरफ 25 ग्राम रोजाना खाने चाहिए वो भी खाना खाने के आदा घंटा बात में और भी खा सकते हैं लेकिन 25 ग्राम अंगूर ही काफी है इसके इलावा जिनको बहुत कब्ज की problem रहती है उनके लिए भी अंगूर बहुत बढ़िया है जिनको भी कब्ज की problem है उन्हें अंगूर जरूर खाने चाहिए अंगूर खाने से कब्ज दूर होती है और एक इससे इलावा नाक मुहें इनसे जिनको भी खून वगर आता है वो भी ठीक हो जाता है यनि कि ये कह सकते हैं कि बाडी डिटॉक्स होती है जो लोग 25 ग्राम अंगूर खाते हैं इसके इलावा जिनको भी आँखों की problem रहती है आँखे दर्द करती हैं बहुत जल्दी थक जाती हैं तो उनको भी अपनी शक्ती को बढ़ाने के लिए आँखों की light को तेज करने के लिए अंगूर जरूर खाने चाहिए जिनके पेट में बहुत जलन रहती हैं उनके लिए भी अंगूर बहुत वाइदेमन है लेकिन अब जानते हैं कि लोगों ने अंगूर नहीं खाने तो जिनको लूज मोशन लगा हुआ है बोग लोग नहीं खाएं गुदिटादा इक चीज वमचूर बता दो अंगूर बहुत जादा भी नहीं खाएं बहुत जादा को खाने से रहे बिम्भ हो जाती है और इसके इलावा जिनको डूस मोशन लगे रहते हैं उन्हें अंगूर नहीं खाने चाहिए इसके इलावा कच्चे और खटे अंगूरों का सेवन नहीं करें ये थी information अंगूर के बारे में अगर आप इसी information को इसी वीडियो को पनजाबी में सुनना चाहते हैं तो description box में पनजाबी में लिंक दिया गया है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल नहीं भुले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी आने वाले वीडियो के इंफॉर्मिशन उसके अप्डेट्स पी आपको मिलते रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेम टाइम यानी सुबह के नौ बजे तब तक के लिए stay healthy always be happy thank you for watching my video okay bye